खबर ललितपुर से है जहां जिलाकारगार में जेल लोक अदालत का आयोजिन किया गया जिसमें कैदियों को विधिक साक्षिर्ता के बारे में जागरुक किया गया साथ ही बताया कि यदि अभियुक्त निर्दोश है तो मजिस्ट्रेट के सामने प्रात्ना पत्र दे सकता है जिससे उसका डॉक्टरी परिक्षन करा लिया जाता है इसके साथ ही डॉक्टर सुनील ने महिला बैरिक में जाकर महिला बंदियों को भी विधिक जाग रुकता दी जहां कई महिलाओं ने वकील ना नियुक्त होने की शिकायत की है